तो हे नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है सुफियान और आप देख रहे हैं सुफियान टेक्नोलेजी तो दोस्तों फाइनली गूगल पिक्सल 4A इंडिया में लाउंच हो चुका है तो आज की वीडियो में दोस्तों मैं इसके ओफीशल स्पेक्स बताऊंगा क्या प्राइजिंग है कब है पहला सेल डेट सब अच्छे से एक्स्प्लेइन करता हूँ और ये भी बताऊंगा कि आपको ये स्मार्टफोन पर्चेस करना चाहिए कि ने करना चाहिए तो बिना टाइम वेश्ट के इस वीडियो को सुरू करते हैं तो दोस्तों वीडियो सुरू कनी से पहले उपर आई बटन की वीडियो को जरूर से चेक आउट करिएगा और अगर चैनल पे अगर नए आगए तो चैनल को सिस्क्राइब भी कर लिजेगा चलिए दोस्तों बात करते हैं डिस्प्ले के बारे में तो 5.81 इस का Full HD प्लस वाला आपको दोस्तों OLED स्क्रीन देखने को मिलेगा ये बात मेरे को बहुत अच्छा लगा कॉर्नी गुरुला ग्लास वर्जन 3 का प्रोटेक्शन होगा 90.5 रिशो 9 एस्पेक्ट पर ये स्मार्टफोन बेजड है नॉर्मल सा स्टेंडर्ड आपको दोस्तों OLED स्क्रीन देखने को मिल रहा है तो ये बात दोस्तों मेरे को थोड़ा सा अच्छा नहीं लगा यहाँ पर कॉर्नी गुरुला ग्लास वर्जन 3 बता दिया हो ना always on display है तो यहाँ पर दोस्तों आपका display हमें से always if on रहेगा और यहाँ पर दोस्तों थोड़ा उसका भी मज़ा ले पाएंगे अगर दोस्तों बात करें कैमेरा स्टप के बारे में तो यहाँ पर आपको देखने को मिलें का 12.2 मेगा पिक्सल का और दोस्तों कसम से यह जो camera है ना यह दोस्तों बहुत ही अच्छा आपको photo खीच के दे देगा जी यहां दोस्तों यह जो single camera है ना बहुत अच्छे photos को click कर सकता है Google का camera है यहां पर दोस्तों बड़े से बड़े cameras को यह टकर दे सकता है चाहे quad camera लेजे, चाहे triple camera setup लेजे, ये camera बहुत अच्छे photos क्लिक कर सकता है, 8 megapixel का selfie मिलेगा, जो 12.2 megapixel का camera है ना wide angle lens के साथ हैगा, पर 8 megapixel का selfie है वो भी wide angle lens के साथ हैगा, cameras इस smartphone के सबसे अच्छे है, no doubt camera पर दोस्तों कभी शक मत करीगा कि single camera है, नहीं single camera बहुत अच्छा camera है, अगर दोस्तों बात तले performance के बारे में, तो यहाँ पर Google बार-बार टीज कर रहा था कि Snapdragon का 732G रहेगा, लेकिन नहीं दोस्तों, यहाँ पर आपको Snapdragon का 730G ही देखने को मिलेगा, जो 8 nanometer के technology पे based है, Adreno 618 का GPU देखने को मिलेगा, तो performance यहाँ पर आपको अच्छा वाला मिल पाएंगे बिना किसी glitch, बिना किसी lag के, आपको smoothness feel होगा यहाँ पर, 730G है, बहुत अच्छा प्रोसेसर रही है अभी भी, अगर दोस्तों बात कर लें बैटरी सक्षन के बारे में, तो 3140 mH का बैटरी मिलेगा, अच्छा वाट के fast charging के साथ, और USB power delivery 2.0 का भी support देखने को म मिलेगा, और दोस्तों वैसे भी Google का फोन है, यहाँ पर सबसे बड़ा benefit यह है, कि यहाँ पर आपको updates बहुत जल्दी देखने को मिलेगे, चाहे Android updates होगा, चाहे यहाँ पर security patch update, आपको सारे updates बहुत जल्दी देखने को मिलेगे, और बहुत दिनों तक मिलेगे, क्योंकि Google का स्मार्टफोन है, अगर दोस्तों बात कर लें यहाँ पर थोड़ा build quality के बार में, तो plastic back के साथ आता और plastic frame भी देखने को मिलेगा, तो स्मार्टफोन ज्यादा durable नहीं है, इस बात को आप ध्यान में रखिएगा, अगर दोस्तों बात कर लें price और availability के बार में, तो यह स्मार रुपए का दोस्तों यह स्मार्टफोन है, अगर दोस्तों आप मेरे से पूछो के तो देखो, मैं कहना चाता हूँ, अगर आपको Google का स्मार्टफोन चाहिए, अगर आपको Google का स्मार्टफोन चाहिए था, तो यह स्मार्टफोन आपके लिए बना है, लेकिन अगर 30,000 रु स्मार्टफोन चाहिए मेरे को अपर हमेसा अच्छी अच्छी अप्रेट्स चाहिए तो आप दोस्तों यहाँ पर इसी स्मार्टफोन को ले सकते हो otherwise यहाँ पर और कोई यहाँ पर दोस्तों ब्रैंड वैल्यू की हिसाब से प्राइज रखा गया है ना कि दोस्तों स्पैक्स वाइस प्राइज रखा गया इस बात को ध्याम रखेगा के लिए इंट्रेस्टिंग टेक्स इलिटेट वीडियो बनाता रहता हूं और सामको साधे साथ बजे टेक न्यूस भी देता हूं तो टेक न्यूस भी जरू से दिखाता हूं मैं मिलता हूं सबी से अगली और एक नहीं वीडियो में हमेंसे अपना ख्याला को खुश रहा रहा हुआ हुआ प definisium अड़ हुआ हुआницön बछे साथ कNotबeschini, कि फ स्लिटे से साथ हुआ झा प्या क्या हुआ हुआ pomoc她 नहीं खिखक चैसे ऑनी अहलो